jdu की स्थिति तो इसी रूप में होनी है जो हम बार बार बोलते रहे हैं। अब जनता दल यूनाइटेड में कोई नहीं रहने वाला है। जिस स्टेज तक नीतीश जी ने स्वयं ही पार्टी को पहुंचा दिया, जिस दिन नीतीश जी ने फैसला कर लिया कि आरजेडी के हाथ में फिर से बिहार को हम सौंप देंगे, उसके बाद से इस तरह की स्थिति jdu में है ही। तो आज कोई और नेता, कभी हम हट गए, बीच में भी कई लोग हटे हैं, आगे भी वहाँ आप एक किसी नेता की बात क्यों कर रहे हैं? वहाँ तो जितने लोग हैं उसमें एक दो लोगों को छोड़ दीजिए, अपवाद हो सकते हैं शायद, बाकी सबके सब नाराज हैं और नाराजगी का ठोस कारण है। जनता दल यूनाइटेड अब डूबती हुई नाव की तरह है, उस नाव पर कोई कैसे सवार रहेगा? तो यही स्थिति है, इस स्थिति के कारण इस तरह के बयान आते हैं। और कुल मिला जुला कर कोई आज, कोई कल, कोई परसों, कोई यहाँ, कोई वहाँ, वो अलग विषय है, लेकिन सब वहाँ से हटेंगे। आप देखते जाइए कब किनका मुहूर्त आता है, बस इंतजार सिर्फ इसी बात का है। हाँ देखिए, विपक्षी एकता की कोशिश जो कुछ भी है उसका कोई नतीजा नहीं निकलने वाला है। यह बात उसी दिन तय हो गई। बैठक के पहले हमको भी लगता था कि शायद ये लोग कोई वैकल्पिक एजेंडा देश के लिए एनडीए से अलग लेकर आएंगे और उस पर कोई बात करेंगे, लेकिन इन लोगों ने बैठक में बात क्या की? बैठक में बात हुई कि राहुल गांधी की दाढ़ी क्यों बढ़ गई और उनकी शादी क्यों नहीं हो रही है। तो दाढ़ी और शादी के संदर्भ में बैठक पर चर्चा होकर चीज़ें रह गई। अंत में तय सिर्फ इतना ही किया कि शिमला में अगली बैठक करेंगे। पटना की बैठक में उस दिन ज़्यादा गर्मी लोगों को लगी हो लगी होगी क्योंकि गर्मी ज़्यादा पड़ रही है, तो अब शिमला में बैठक करेंगे ताकि वहाँ के मौसम का थोड़ा आनंद लिया जाए। बस इतना ही है और कोई इसका नतीजा नहीं निकलने वाला।